दोस्तों आज किस वीडियो में बात करेंगे भारत के कंजू सरबपती के वारे में तो चलिए दोस्तों वीडियो के स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि भारत के कंजू सरबपती आखिर है कौन जानकारी के मुताबिक आपको बता दी कि अजीम प्रेम जी को लोग भारत के कंजूस और अरबती कहते है क्योंकि ये अभी भी बहुत पुरानी कारी चलाते है अपनी और अपने कंपनी में छोटी छोटी चीजों पर बिल्कुल खर्च नहीं करते लेकिन फिर भी वो बहुत बरे दानवीर है आपको बता दे कि अजीम प्रेम जी अपनी पैसे बचा बचा कर करीब बच्चों की पढ़ाई में लगाते है और दुनिया के तीसरे सबसे बरे दानवीर लोगों में उनका नाम बेशुमार है दोस्तों यह वीडियो आप सभी को कैसी लगी चैट सक्षन में जरूर बताईएगा और ऐसी अमेजिंग वीडियो देखने के लिए अभी हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लीजे दोस्तों क्या आप सभी जानते हैं रेड बूल के मार्केटिंग एस्टाटिजी के वारे में यदि नहीं तो आज के इस वीडियो में रेड बूल के मार्केटिंग एस्टाटिजी के वारे में जानेंगे इसलिए आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को पूरा देखे तो चलिए दोस्तों वीडियो का स्टार्ट करते हैं आपको बता दे कि रेडबूल ने जब लंदन में अपनी एनर्जी डिरिंग लॉंच की तो उन्होंने सिंपल मार्केटिंग एस्टेटेजी का इस्तेमाल किया जैसे टीवी रेडियो वगएरा यह सब लेकिन रेडबूल को इससे बहुत अच्छा रिजल्ट नहीं मिला इसके बाद रेडबूल ने क्या किया आप सभी को जरूर सुनना चाहिए उसके बाद रेडबूल ने अपनी खाली बोदलों को सरकों पर और डश्ट विन में डलवा दी इसे लोगों को लगा कि रेडबूल बहुत ज़्यादा बिक्ती है और फाइनली यह मार्केटिंग एस्टेटेजी काम कर गई दोस्तों आप लोगों को यह मार्केटिंग एडिया क्यासा लगा कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताए और ऐसे यह आमेजिंग वीडियो देखने के लाभी आप हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लीजे